जै महाकाली आप सबका बहुत बहुत शौगत है आपके अपने यूटुब चैनल पे जहां पे आपको सही चीज जो आपकी जीवन को एक एलाइन्मेंट में एक सही दिशा मिला है उन उपायों को प्रयोगों को बताया जाते है हर वो चीज जो है जीवन में उल्जा हुआ होत तो हर चीज आपके लिए एक खेल की तरह लगी गया पूरा जीवन जो है इतने हसी खुसी गुजारोगे कि कब आपको पता चलेगा भी नहीं कि जीवन गुजर गया जाने का समय आ गया सरीर छोड़ने का समय आ गया यह जीवन को इसी तरह ही जीना जीए पूर्ण रूप स खुसियों से भड़ा आनन्द में लेकिन यहां पर लोग तो ऐसे हैं कि जीवन को इतना बड़ा भ्यानक तकलीफ दुख और बड़े से बड़े डिप्रेशन का खुद को इतना भ्यानक बना लिए जैसे कि वह अभी तुरन छोड़ने ऐसे भी सरीर आपका है ही ने यह तो इसे छोड़ना ही है जो पंच महाभूत के कण है वह लेग लेंगे तो इसे इतना उल्जा के मत रखिये जितना हो सहच सरल रखिये जिससे की जीवन सुल्जा हुआ हो आनंद में हो और अंत समय तक खुसिया है खुसिया दे उल्जा देंगे माया के चक्कर में तो उलज करक अपने जीवन को नश्ट कर दोगे तो जीवन को एलाइनमेंट लाने के लिए सुल्जाने के लिए आपको बहुत असान तरीके और प्रयोक करने होते हैं जैसा आपको बता रहा हूँ यह जीवन का कोई भी छित्र हो चाहे प्यार हो पैसा हो घर हो परिवार हो वेपार हो व मानी की सिद्धी में कि इसमें आप जो भी बोलेंगे चाह अपने लिए बोलें या सामने वाले के लिए वह पूर रुप से सफल होगा चाह अपने लिए जो भी सोच रखेंगे जो भी भाव रखेंगे वह पूर्ण रुप कि, आपके लिये पूर रुपसे यह, पूर सर्थ, देने वाला है, क्योंकि, जब आप अपने ली करेंगे, दूसरे के ली करेंगे, तो याद रखिएगा जो चीज बोल देंगे वह पूर्ण रूप से होई जाएगा जिसे सही चीज बोले या बुरा चीज बोले फिर यह आप उपर निर भर करता है तो हमेसा सही चीज ही बोले तो ही सही रहेगा तो फिर अब साधना की बात आती है, तो साधना को करना कैसे, यहाँ पे मंत्र देगा, सत्तिका, सत्पुरूस का, इस मंत्र को आपको प्रतिती एक माला, 21 दिनों तक जाब करना है, उससे आगे भी कर सकते हैं, किलास पानी ले करके, और जिब जाब करें, उसके बाद आपको क किसी भी हाल में जूट नहीं बोलना है, हर हाल में सची बोलना है, कम से कम, दो या तीन ऐसे होने चाहिए, समय जिसमें आप सची बोलें, तब यह असर करेगा, पुरी तरह से.